Hey there, welcome back to our channel NA classroom. आज की हमारे इस वीडियो का टॉपिक है न्यूआंस। न्यूआंस इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जो वर्ड है न्यूआंस, इसका मतलब हिंदी में क्या होता है और न्यूआंस के रिलेटेड एक सेंटेंस भी देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो वर्ड है न्यूआंस, इसे हम हिंदी में कहते हैं अति सूक्ष्म अंतर। अति सूक्ष्म अंतर। सिंपल हिंदी में इसे बोले जाए तो मतलब कि छोटी छोटी जो बारीकियां होती है उसे हम कहते हैं न्यूआंस। न्यूआंस कोई भी दो चीज़ें हैं लेकिन उन दोनों में छोटी छोटी बहुत सी बारीकियां से हम जब देखें, हम बहुत कोई गहराई से देखें उसे, तो उसमें छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें अलग हैं, तो उन छोटी छोटी वेरिएशंस को हम बोलेंगे न्यूआंस। ये न्यूआंस फ्रूट में, फ्लेवर में, कलर में, डिज़ाइन में, किसी में भी पाई जाती है। फॉर एग्जांपल कलर की बात कर लें, जैसे कि अगर हमने पिंक कलर खोला किसी भी सॉफ्टवेयर में, किसी भी फ़ोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में या फिर कहीं पे भी हमने पिंक कलर को चूज़ किया, तो पिंक कलर में क्या सिर्फ पिंक कलर एक ही कलर आता है? पिंक कलर के हज़ारों कलर हैं। अगर हम पिंक कलर के प्लेट्स खोलें तो उसमें हज़ारों कलर आते हैं, डार्क पिंक और लाइट पिंक और baby pink, purple pink, powder pink, कितने सारे पिंक आते हैं। तो इन कलर में जो डिफरेंस है, छोटी छोटी डिफरेंस है, इसको हम कहते हैं न्यूआंस। न्यूआंस। अब इस न्यूआंस के लिए एक सेंटेंस भी देख लेते हैं। न्यूआंस का मतलब जान लिया कि छोटी छोटी जो बारीकियां होती है उनको हम कहते हैं न्यूआंस। अब इस न्यूआंस को एक रिलेट सेंटेंस में भी ऐड करके देखते हैं। चलिए जानते हैं। जैसे हमारा सेंटेंस है, Our facial expression explains every nuance of our emotions. Our facial expression explains every nuance of our emotion. हमारे चेहरे के भाव हमारी भावनाओं के हर बारीकियों को समझाते हैं। मीन्स हमारे चेहरे में एक ही इमोशन होता है नहीं ना, हमारे चेहरे में बहुत सारे इमोशन होते हैं। कभी रोने में, कभी हंसने में, कभी बहुत ज़ोर से हंसने में, कभी खूब फूट फूट कर रोने में। तो हर इमोशंस के अलग अलग एक्सप्रेशन है। तो उन अलग अलग एक्सप्रेशन उनमें बहुत सारी बारीकियां जो होती है, डिफरेंस होते हैं रोने में और हंसने में। तो उन छोटी छोटी डिफरेंस को भी हम कहेंगे nuance. Nuance.
सो I hope आपको इस वीडियो का टॉपिक समझ में आया होगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक अपना ख्याल रखें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.